नमस्कार, आज हम पढ़ेंगे नवयथार्थवाद, Neo realism. लास्ट क्लास में हमने परंपरागत यथार्थवाद को पढ़ा था, जो मुख्य रूप से ई एच कार और हैंस मॉर्गेंथो की राइटिंग में देखा जा सकता है। उनका उद्देश्य था कि किस तरह से हम विश्व में अलग अलग जो गतिविधियां चल रही है उसको एक्सप्लेन करें। इसी बात को आगे बढ़ाते हुए Neo realism, जिसको स्ट्रक्चरल रियलिज्म भी कहा जाता है, वो पूरी समझ को एक नए तरह से समझने की कोशिश करते हैं। आज देखते हैं द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अगर हम देखते हैं तो जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध है उनकी जो पढ़ाई को लेकर है, खासकर यू एस में इस पे काफ़ी फोकस कर किया जाने लगा और एक नया आयाम इसमें जोड़ा गया कि साइंटिफिक तरीके से साइंस, जिस तरह नेचुरल साइंसेस पढ़ते हैं जहाँ पे एक वेरीफाइबल लॉज बनता है, उसके सिद्धांत होता है, उस तरह से International relations को भी पढ़ने की आ, का प्रयास करना किया जाना शुरू हुआ यू एस में। और पूरे मूवमेंट को हम व्यवहारवाद या बिहेवियरलिज्म के नाम से जानते हैं, जिनका उद्देश्य था कि जो सोशल साइंस के अलावा और भी जो विषय हैं, चाहे वो स्टैटिस्टिक्स का हो, मैथ्स का हो, साइकोलॉजी का हो, उनका उपयोग अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं के विश्लेषण में किया जाना चाहिए। इसलिए इंटरडिसिप्लिनरी एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट व्यवहारवाद का है। और जो कोशिश थी कि हम एक ऑब्जेक्टिव लॉ बनाएं, वेरीफाइबल लॉ जैसे साइंस में बनाते हैं, उसी तरह से अंतर्राष्ट्रीय संबंध में भी इस तरह के कानून बनाने की कोशिश करें या नियम बनाने की कोशिश करें। इसका प्रभाव हम देखते हैं खासकर विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद पड़ा, और इसी इसी के बैकग्राउंड में हम Neo realism के को भी देखने की कोशिश करेंगे। अब Neo realism के जो महत्वपूर्ण समर्थक हैं वो है Kenneth Waltz. और Kenneth Waltz U S international relations के थियरिस्ट हैं। उनकी जो महत्वपूर्ण बुक है थियरी ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है, और इस बुक में हम देख सकते हैं कि किस तरह बिहेवियरलिज्म का इम्पैक्ट इनके राइटिंग्स में देख सकते हैं और किस तरह से ये जो समझ है Neo realism की, वो जो परंपरागत समझ, जो हम क्लासिकल रियलिज्म की जो समझ है, जो विश्व को समझने का जो तरीका है, वो इसमें अभिन्न है। तो कौन कौन सी चीज़ों को केनेथ वॉल्ट्ज देखने की कोशिश करते हैं, उस पार्ट को हम अब विश्लेषण करेंगे। तो केनेथ वॉल्ट्ज के सामने जो समस्या होती है कि वो जब हम पहले, जैसे हमने पहले वीडियो में देखा था कि परंपरागत यथार्थवाद के संदर्भ में उन्होंने एक समस्या को चिन्हित किया था कि अगर हम अंतर्राष्ट्रीय संबंध को समझने की कोशिश करते हैं तो क्यों ऐसा होता है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था जो है उसमें जो आउटकम है, जो गतिविधियां वो समान ही रहती हैं। इवन जो पॉलिटिकल अरेंजमेंट्स हैं अलग अलग राज्यों के, वो अलग अलग होते हैं। इसका सिंपल मतलब है कि क्लासिकल रियलिज्म की जो समझ थी कि अंतर्राष्ट्रीय जो संबंध है उसका मुख्य जो कारण है वो मानवीय स्वभाव है और राज्य का स्वभाव है। राज्य के जो अलग अलग विचार धारा के लोग हैं वो प्रभावित करते हैं अंतर्राष्ट्रीय संबंध को। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए क्लासिकल रियलिज्म पे मूलतः प्रश्न उठाते हुए केनेथ वॉल्ट्ज कहते हैं कि अगर अलग अलग राज्य हैं और अलग अलग विचारधारा है, अलग अलग समझ है और उसका जो स्रोत है वो मानवीय जो सेल्फ सर्विंग जो नेचर है, इन सब ये सारे कंपोनेंट मिलके अंतर्राष्ट्रीय जो आउटकम देते हैं, तो हमेशा जो घट जो वॉर है वो होता होता ही रहता है। तो ये जो स्थितियां हैं बराबर क्यों कंटिन्यू रहती है despite there is a different kind of domestic arrangement at different countries. तो इस बात की इस बात के पीछे केनेथ वॉल्ट्ज पढ़ते हैं और कहते हैं कि कुछ पिक्यूलर चीज़ें, कुछ तो अलग बात होगी इंटरनेशनल रिलेशंस को समझने के लिए, क्योंकि ये ये कॉमनलिटीज़ क्यों ऐसा कॉमनलिटीज़ होता है कि एक सुपर पावर राइज करता है उसका डाउनफॉल होता है, फिर दूसरा सुपर पावर राइज होता है, फिर डाउनफॉल होता है। तो इसके लिए वो कहते हैं कि हमें रिडक्शनिस्ट थियरी, इसका मतलब है कि हम उस सिद्धांत से बाहर निकले जहां पे एनालिसिस सिर्फ राज्य के स्तर पे होता है या राज्य की सीमाओं के अंदर जो चीज़ें हैं उस उसका विश्लेषण करके हम इस चीज़ को नहीं समझ सकते हैं कि क्यों राइज और फॉल ऑफ ग्रेट पावर्स होता है या हमेशा वॉर ही क्यों होता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे। तो उसके लिए वो एक नया सिद्धांत बनाते हैं जिसको हम Neo realism कहते हैं। तो Neo realism में उनका जो फोकस है वो कि अगर हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को समझना है तो हमें इंटरनेशनल सिस्टम स्ट्रक्चर को समझना होगा। ये बात केनेथ वॉल्ट्ज कहते हैं। अगर हम तुलना पहले के क्लासिकल रियलिज्म से करें तो उनका फोकस था कि हमें राज्य की सीमा के अंदर और मानवीय जो सेल्फ मानवीय स्वभाव है उन्हें समझना पड़ेगा अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं को समझने के लिए। तो यहाँ पे केनेथ वॉल्ट्ज अपनी किताब में the theory of international politics में ये चर्चा करते हैं। अलग अलग चैप्टर्स में उन्होंने बात की है कि अगर हम राज्य या देश की राजनीति और पॉलिटिकल जो संस्था स्ट्रक्चर को समझे और फिर अंतर्राष्ट्रीय स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करें तो कुछ बात डिफरेंस है और ये डिफरेंस महत्वपूर्ण है समझने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो घटनाएं होती है। तो तीन अलग अलग बातों की वो चर्चा करते हैं जिसको हमें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे समझना महत्वपूर्ण है, जिसमें से महत्वपूर्ण है कि ऑर्डरिंग प्रिंसिपल।
और ऑर्डरिंग दूसरी जो महत्वपूर्ण बात वो, वो इसकी चर्चा करते हैं कि स्ट्रक्चर ऑफ the units, जिसके बारे में हम आगे विश्लेषण करेंगे, और तीसरा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपेबिलिटीज। तीन महत्वपूर्ण एलिमेंट मानते हैं और यहाँ पे विश्लेषण दो स्तर पे करते हैं। वो राज्य के स्तर पे भी करते हैं, राज्य की सीमाओं के स्तर पे विश्लेषण करते हैं और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भी विश्लेषण करते हैं, और दोनों में फर्क क्या है उसको दिखाते हैं। और इन जिस तरह से डिफरेंस को दिखाते हुए ये कोशिश करते हैं कि कहीं ना कहीं जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो असमानताएं हैं, भिन्नता है, और वो कारण है मुख्य रूप से पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो घटनाएं होती है। इसका मतलब है कि वो एक इंटरनेशनल स्ट्रक्चर की बात करते हैं जिसमें ये तीन और जो एलिमेंट्स है वो कॉन्स्टिट्यूट करता है और वो मुख्य रूप से रिस्पॉन्सिबल होते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो भी चीजें होती है। तो सबसे पहले हम आते हैं कि पहले जो पहला जो पार्ट है, पहला जो एलिमेंट है उसको डिस्कस करते हैं, जिसको वो वो कहते हैं कि अगर हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे देखें तो जो पूरा जिस तरह से राज्य स्ट्रक्चर किया जाता है अंतर्राष्ट्रीय पटल पे हम देखें तो उसका नेचर एक अनार्किक है, अराजकतावादी है। इसका मतलब है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कोई अथॉरिटी नहीं है राज्यों के बीच में कि राज्य किस तरह से कार्य करेंगे, उस पे कोई भी ऐसा एक सिंगल अथॉरिटी नहीं है। हाँ, ये जरूर है कि अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं, लेकिन इनका इतना महत्व नहीं है, ये ये पूरी तरह से सभी राज्यों को संभाल नहीं सकते हैं एक साथ अपने तरह से। जिस तरह से डोमेस्टिक स्तर पे, राज्य स्तर पे अगर हम देखें तो एक सेंट्रलाइज सरकार है, हायरार्किक डिवीजन है कि गवर्नमेंट के अलग अलग ऑफिसेज हैं, तो उस तरीके का स्ट्रक्चर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नहीं है। और इस स्थिति को एनार्की का नाम देते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कोई भी ऐसी संस्था नहीं है, ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जो पूरे राज्यों को कंट्रोल कर सके। तो एक जो भी घटनाएं होती है उसके पीछे एक कारण ये हो सकता है। दूसरा जो महत्वपूर्ण हिस्सा जिसका विश्लेषण वो करते हैं कि कैरेक्टर ऑफ the units, कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर को अगर हम विश्लेषण करें तो यूनिट का मतलब है यहाँ पे राज्य से संबंध है कि राज्य को अगर हम विश्लेषण करें तो फंक्शनली सभी राज्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे बराबर होते हैं। अगर हाँ, ये डिफ्रेंसिएशन हो सकता है अगर हम राज्य को भिन्न भिन्न अलग अलग तरीके से एक एक राज्य को अगर एनालाइज करें तो उनकी आइडियोलॉजी अलग हो सकती है, उनका ऑर्गेनाइजेशन अलग हो सकता है। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखें तो सभी राज्य फंक्शनली अलाइक होते हैं और उनका जो मेन सिद्धांत होता है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कोई सरकार नहीं होती है, अनार्की होती है, तो सेल्फ हेल्प, अपनी आत्मरक्षा महत्वपूर्ण बन जाता है। तो दूसरा जो इंटरनेशनल स्ट्रक्चर का जो यूनिट है, पहला हमने देखा कि अनार्की है, दूसरा जो यूनिट है वो है कैरेक्टर ऑफ यूनिट्स, जो फंक्शनली अलाइक है और जो मुख्य जो सिद्धांत है इनको रेगुलेट करता है वो सेल्फ हेल्प की, अपने आप को बचाना है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कोई किसी को बचाने वाला नहीं है। जो अगर हम राष्ट्रीय स्तर पे देखें तो कि जो राष्ट्रीय स्तर पर हम अलग अलग राज्यों को देखते हैं तो उसमें ये डिफ्रेंसिएशन हो सकता है कि अलग अलग तरह के आइडियोलॉजी वाले राज्य हो सकते हैं। तीसरा जो महत्वपूर्ण आधार है पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्ट्रक्चर का, वो सबसे महत्वपूर्ण आधार जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपेबिलिटीज़ है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपेबिलिटीज़ का मुख्य रूप से है कि किस तरह से मिलिट्री रिसोर्सेज हर एक देश का है और आर्थिक जो स्ट्रेंथ है वो अलग अलग राज्यों का, अगर हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखें तो किस तरह से बंटवारा है कि किस किस देश के पास, जैसे अमेरिका के पास मिलिट्री रिसोर्सेज और इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है, आज की स्थिति में देखें तो चाइना के पास मिलिट्री स्ट्रेंथ है और इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है, तो इनका विभाजन किस तरीके से है वो भी महत्वपूर्ण है निर्धारित करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे क्या घटनाएं होंगी, वॉर होगा, पीस होगा या कोई भी चीज़ें होंगी, वो इनके आधार पे होगा, ना कि हम राज्यों के अलग अलग आइडियोलॉजी, गवर्नमेंट, उन सब पे देखेंगे, उन पे हम नहीं फोकस करेंगे जो ट्रेडिशनली हम देखते आ रहे थे। ये फोकस मुख्य रूप से क्लासिकल रियलिस्ट वाले करते थे। तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपिटल तीसरा महत्वपूर्ण स्तंभ है अगर हम इंटरनेशनल स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करें तो। तीन स्तंभ की बात मुख्य रूप से केनेथ वॉल्ट्ज कहते हैं जो अंतर्राष्ट्रीय जो आउटकम होता है उसको निर्धारण करने का कार्य करता है। अब नेक्स्ट जो महत्वपूर्ण बात आ, करते हैं, इन्हीं तीन जो अलग अलग एलिमेंट की बात करते हुए कहते हैं कि जो दो एलिमेंट है वो उतना महत्वपूर्ण नहीं। अनार्की ऑब्वियसली है जहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कोई भी स्ट्रक्चर नहीं है, स्टेट फंक्शनली अलाइक है, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण निर्धारण करता है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर का स्वरूप क्या होगा, अंतर्राष्ट्रीय संरचना का स्वरूप क्या होगा, वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपेबिलिटीज, मतलब मिलिट्री रिसोर्सेज कितना होगा राज्यों के पास और साथ में इकोनॉमिक स्ट्रेंथ क्या होगा, ये मुख्य रूप से निर्धारित करेगा कि आने वाला अंतर्राष्ट्रीय स्वरूप कैसा होगा, अंतर्राष्ट्रीय जो पूरी स्थिति होगी, कौन ग्रेट पावर्स होगा, कौन मिडिल पावर होगा। तो ये सारी बातों की चर्चा इस तरह से एक्सप्लेन करने की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो घटनाएं होती हैं उसको की बात नियो रियलिस्ट करते हैं और खासकर केनेथ वाल्ट्ज की राइटिंग में ये सारी बातें हम देखते हैं। एक महत्वपूर्ण जो बात है इनकी राइटिंग में वो बैलेंस ऑफ पावर की भी बात करते हैं और खासकर कहते हैं कि क्योंकि इंटरनेशनल स्ट्रक्चर है अनार्किक है, मतलब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कोई भी सरकार नहीं है और सभी राज्यों को अपने आप को बचाना है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि राज्य या तो अपनी कैपेबिलिटी बढ़ाए, अपने जो स्ट्रेंथ है, मिलिट्री रिसोर्सेज है, इकोनॉमिक स्ट्रेंथ बढ़ाए। अगर इसके साथ साथ जो राज्य है वो दूसरा भी तरीका अपना सकता है जहां पे वो अलाइनमेंट भी करे, दूसरे के राज्यों के साथ मिल के ग्रुपिंग करे, ताकि कोई और पावरफुल कंट्री को वो काउंटर कर सके। तो ये बैलेंस ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट हम देखते हैं। और इनका जो विचार है खासकर केनेथ वॉल्ट्ज का, वो महत्वपूर्ण है कि कोल्ड वार पॉलिटिक्स में को समझने के लिए, जो शीत युद्ध में हम दो विश्व जो दो कैंप में बट गया था, एक सोवियत ब्लॉक था, एक अमेरिकन ब्लॉक था, और मैक्सिमम देश इन्हीं दो ब्लॉक के के अराउंड अलाइन कर रहे थे। तो एक तरह की बाइपोलरिटी थी, बैलेंस ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट था। और इन सब बातों को केनेथ वॉल्ट्ज अपनी जो समझ है उसमें एक्सप्लेन करते हैं कि ये मुख्य रूप से डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपेबिलिटीज इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और बाइपोलरिटी की स्थिति जहाँ पे दो महत्वपूर्ण पावर है, इनके लिए कहते हैं केनेथ वॉल्ट्ज कहते हैं कि ये जो व्यवस्था है वो ज़्यादा स्टेबल व्यवस्था है, ये वर्ल्ड में ज़्यादा जो शांति होगी वो प्राइमरली बैलेंस ऑफ पावर के कारण होगा और बाइपोलरिटी उसमें इंपॉर्टेंट होगा जहाँ पे दो महत्वपूर्ण पावर एक दूसरे को बैलेंस करते हैं। आ, आ, उसके साथ साथ कहते हैं कि अगर दो से ज़्यादा अगर कंट्रीज इन्वॉल्व होते हैं जहाँ पे मल्टीपोलरिटी की बात होती है, वो उसके बारे में वो क्वेश्चन करते हैं कि ये ज़्यादा स्टेबिलिटी वर्ल्ड को नहीं देता, इसलिए बाइपोलरिटी का ज़्यादा समर्थन केनेथ वॉल्ट्ज अपने राइटिंग्स में करते हैं। यहाँ पे हम मुख्य रूप से हम कंपेयर कर रहे हैं कि Classical Realism जो हमने परंपरागत यथार्थवाद जो पहले हमने पढ़ा है, जो आप वीडियो में देख सकते हैं जिसका लिंक नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और Neo- realism जो अभी पढ़ रहे हैं उसमें डिफरेंस क्या है। तो पहला जो डिफरेंस ये है कि कि जो परंपरागत यथार्थवाद है वो मुख्य रूप से मानता है कि जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो भी घटनाएं होती हैं उसका जो कारण है कि राज्य है, राज्य के लीडर है, राज्य की जो व्यवस्था है वो स्वरूप है वो मुख्य रूप से निर्धारित करता है, जिसका ह्यूमन नेचर में बसा हुआ है, जिसका जिसका मुख्य कारण है कि ह्यूमन नेचर सेल्फिश है, इसके कारण ही सारी घटनाएं होती है। दूसरी तरफ Neo- realism का मानना है कि नहीं, ये अंतर्राष्ट्रीय जो संरचना है जिसके तीन अलग अलग कॉम्पोनेंट है, जिसमें अनार्की है, जिसमें functionally similar character of the state है, और तीसरा जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपेबिलिटीज़ है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपेबिलिटीज़ जिसमें मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ की बात करता है और इकोनॉमिक स्ट्रेंथ की बात करता है, ये डिस्ट्रीब्यूशन महत्वपूर्ण है निर्धारित करने के लिए कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कौन सी घटनाएं होती है, कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कैसा स्वरूप होगा वो इस पे निर्भर करेगा अंतर्राष्ट्रीय स्ट्रक्चर पे। इसके बाद Classical Realism का मानना है कि पावर अप जो power is end in itself and rooted in human nature, की जो पावर का जो कॉन्सेप्ट है वो मानवीय स्वभाव में ही निहित है, और जो उद्देश्य भी है कि पावर पावर गेन करना। अब यहाँ पे है कि इनका मानना है कि Neo- realism के कि नहीं, पावर क्या है, एक मीन्स है, एक तरीका है जिससे हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे सिक्योरिटी या जो सुरक्षा वो प्रदान कर सकते हैं। Classical Realism का मानना है कि जो राज्यों को अलग अलग आधार पे वो विभाजित करते हैं कि राज्य का नेचर अलग अलग होता है, अलग अलग आइडियोलॉजी के आधार पे हो सकता है। जैसे उस समय फासिस्ट पावर्स थे, डेमोक्रेटिक पावर थे, लिबरल पावर्स थे। तो इसके आधार पे हेट्रोजेनिटी हो सकती है, विविधता हो सकती है। यहाँ पे कहते हैं कि फंक्शनली जो सारे राज्य हैं वो एक तरीके से होंगे, ये Neo रियलिस्ट का मानना है, लेकिन ये राज्य एक इंटरनेशनल स्ट्रक्चर की परिस्थिति में काम करेंगे जहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपेबिलिटीज इंपॉर्टेंट होगा, जहाँ पे किसके पास कितना मिलिट्री रिसोर्सेज होगा वो मुख्य रूप से निर्धारित करेगा कि राज्य किस तरह से कार्य करेगा। तो ये डिफरेंस क्लासिकल रियलिज्म और Neo realism में है। अब हम आते हैं कि क्रिटिकल इवैल्यूएशन की तरफ। तो बहुत सारे क्रिटिसिज्म है, लेकिन इसके बाद भी Neo realism और रियलिज्म का पूरा जो डोमिनेंट फोर्स है वो अभी भी महत्वपूर्ण फोर्स है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो भी घटनाएं हो तो उसको एक्सप्लेन करने के लिए एक महत्वपूर्ण सिद्धांत आज के समय में भी है। उसको चैलेंज मिला है नियो लिबरल राइटर्स के द्वारा, खासकर जोसेफ एंड नाइस में आते हैं, जिनका पूरा कॉन्सेप्ट कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस का है, जिसको हम आगे भी पढ़ेंगे। लेकिन मुख्य सार जो कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस का है कि वर्ल्ड को हम सिर्फ राज्यों के आधार पर नहीं समझ सकते हैं, इसके साथ बहुत सारे और भी ऑर्गेनाइजेशन जो कार्य करते हैं, और हमेशा हम मिलिट्री सेंस में ही नहीं वर्ल्ड को समझ सकते हैं कि पावर मिलिट्री सेंस के अलावा आर्थिक और सब आधार में समझा सकता है, कल्चर के आधार पर समझा सकता जा सकता है। उसके बाद खासकर नाइन्टीज़ के बाद आप देखेंगे कि बहुत सारा क्रिटिसिज्म एक अल्टरनेट अप्रोच आने के कारण रियलिज्म का हुआ, खासकर कंस्ट्रक्टिविज्म और फेमिनिज्म मुख्य रूप से। जो पूरी समझ है कंस्ट्रक्टिविज्म खासकर कहते हैं कि रियलिज्म के बारे में कि रियलिज्म की जो समझ है कि इंटरेस्ट महत्वपूर्ण होता है, सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट होता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। तो कंस्ट्रक्टिविज्म कहते हैं कि कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे या एनार्की की जो बात Neo realism कहते हैं, वो कहते हैं कि कंस्ट्रक्टिविज्म मेनली अगर आप देखेंगे तो वो कहते हैं कि ये सारे जो कॉन्सेप्ट है they can be reconstructed, they can be it it changes with the time, with intersubjective interaction के साथ साथ ये बदलता है। फेमिनिज्म दूसरी तरफ अलग बात करते हैं कि इंटरनेशनल थियरी मुख्य रूप से मेल डोमिनेटेड है और इसमें बदलने की आवश्यकता है। और ख़ासकर आप देखेंगे कि टिकनर टिकनर ने पूरी तरह से रियलिज्म के पूरे आधार को क्वेश्चन किया है। उसी तरह से एक थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज और ग्लोबल साउथ से एक इंपॉर्टेंट क्रिटिसिज्म आता है कि यूरोसेंट्रिक नेचर इन सब नियोरियलिस्ट और रियलिज्म का है कि प्राइमरली ये जो राइटिंग्स है वेस्टर्न वर्ल्ड के हिस्ट्री में एम्बेडेड है, वहीं के घटनाओं को एक्सप्लेन करता है। तो ये कुछ क्रिटिसिज्म है जो हम देखते हैं। जर्विस का क्रिटिसिज्म है कि, और उनका जो मानना है कि जब सोवियत यूनियन का डिसइंटीग्रेशन हो चुका है और यूरोपियन इंटीग्रेशन, यूरोपियन यूनियन जैसा संगठन बन गया है, नया डेमोक्रेटाइजेशन का प्रोसेस शुरू हो रहा है जहाँ पे बहुत सारे कंट्रीज डेमोक्रेटिक बन रहे हैं और लिबरलाइजेशन का पूरा कॉन्सेप्ट शुरू हो गया है जहाँ पे इंटरडिपेंडेंस हो रहा है एक दूसरे कंट्री का दूसरे कंट्री पे। तो ऐसी स्थिति में वो रियलिज्म जैसे विचार को क्वेश्चन करते हैं कि ऐसे में वॉर की स्थिति नहीं होगी ग्रेट पावर्स के बीच में। लेकिन हम इन थ्योरी को फिर से रिविजिट करने की ज़रूरत है जब हम देख रहे हैं कि अमेरिका और चाइना के बीच में जिस तरह से ग्लोबल लेवल पर टेंशन शुरू हुआ है, तो इन सब थियरी को, को महत्वपूर्ण माना जा सकता है आज के समय में भी समझने के लिए आज की अंतर्राष्ट्रीय जो घटनाएं हैं। तो धन्यवाद।